हेलो एवरीवन, सो मैं वापस आ गई हूँ और यहाँ पर देखिए बुक्स बन रही हैं क्योंकि आज है Teacher's Day और ये केक ऑर्डर मिला था मुझे Teacher's Day सेलिब्रेशन के लिए और आज मॉर्निंग में ही मुझे ये केक ऑर्डर मिला था और दोपहर को आज ही मैंने इसको कंप्लीट करके दिया है और मैं आप लोगों के साथ अभी इसका वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास हाफ़ के जी केक का ये ऑर्डर था, वेनिला फ्लेवर में ये केक चाहिए था, तो मैंने केक स्पॉन्ज को बेक करके उसको अच्छे से पहले ठंडा कर लिया है और उसकी टॉप लेयर को मैंने हल्का सा रिमूव किया है और उसके बाद केक को इक्वली मैं थ्री लेयर्स में कट कर लूँगी। और जो भी मैंने इसमें फॉन्डेंट के टॉपर्स बनाए हैं, कैसे बनाए, मैं सारा कुछ आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट गनाश बना लिया है क्योंकि वेनिला फ्लेवर केक में मैं वाइट चॉकलेट गनाश को यूज़ करती हूँ, तो इसके लिए मैंने वाइट चॉकलेट कंपाउंड को आ, कट करके उसमें मैंने एकदम गर्मा गर्म दूध ऐड किया था। जितना चॉकलेट था लगभग उतना ही मैंने उसमें मिल्क ऐड किया, उसको अच्छे से मिक्स कर दिया, तो हमारा वाइट चॉकलेट गनाश बनके तैयार हो गया। और केक स्पॉन्ज की मैंने फर्स्ट लेयर को रखा है, उसको पहले मैंने नॉर्मल पानी से सोक किया, फिर मैंने स्पॉन्ज में ये चॉकलेट गनाश डाला, उसके बाद क्रीम की एक लेयर को अप्लाई किया और फिर से मैंने इसमें ये चॉकलेट गनाश डाला और वाइट वाली चोको चिप्स मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, जिससे केक का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आने वाला है। और इसी तरीके से केक की सारी लेयर्स को अरेंज करना है और साथ के साथ हमें केक को क्रम कोट भी करते चलना है। तो पहले मैं केक की साइड वॉल्स को जो है सील कर रही हूँ, उसके बाद मैं फिर से शुगर सिरप से केक को सोक कर रही हूँ और सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए मैं पूरे केक को अच्छे से क्रम कोट कर लूँगी। और आज मुझे और भी केक्स के ऑर्डर हैं, बट मैंने जैसे तैसे टाइम को निकाल करके पहले मैं इस वीडियो को अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि अगर किसी और के पास भी Teacher's Day के केक के ऑर्डर हों तो उनको भी इस तरीके से जो है डेकोरेशन आइडियाज़ मिल सके, कैसे टॉपर्स बनाना है वो आप लोग सीख सकें। और इसलिए आज का वीडियो भी मैंने थोड़ा सा जल्दी ही अपलोड कर दिया है। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं अभी आप लोग के साथ और भी एकदम न्यू केक के जो डेकोरेशन आइडियाज़ हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और Teacher's Day सेलिब्रेशन के लिए मुझे एक और केक का ऑर्डर मिला था जिसको मुझे कल देना है, तो उसका वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ कल ही शेयर कर पाऊँगी। तो इसी तरीके से देखिए मैंने सारी ही लेयर्स को अरेंज कर लिया है और थोड़ी सी क्रीम के साथ केक को अच्छे से क्रम कोट करके मैंने फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया है। तो ये केक ऑर्डर तो मुझे मॉर्निंग में मिल गया था और मुझे ये दोपहर के टाइम पे देना था, बट हुआ ये कि मेरे पास फॉन्डेंट नहीं था, तो इसलिए मुझे मार्केट जाना पड़ा फॉन्डेंट लेने के लिए, तो मैं थोड़ा सा लेट हो गई इसको बनाने में और कस्टमर आ गए थे, बट मैंने उनको थोड़ा सा वेट करने के लिए बोला और उस
और उसके बाद ये केक कंप्लीट करके दिया।
अच्छे से पहले फ्रिज में सेट कर लिया और उसके बाद मैं यहाँ पे केक की फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। तो पहले क्रीम को अच्छे से अप्लाई किया है, उसको scale से पहले प्लेन कर लिया है और फिर स्क्रैपर से मैंने साइड वॉल को स्मूथ कर लिया है टर्न टेबल को घुमाते हुए, और इसी तरीके से हमें केक की टॉप को भी अच्छे से क्लीन कर लेना है।
और मैंने पूरा केक को जो है कंप्लीट करके फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। इसके बाद अभी मैं यहाँ पे फॉन्डेंट के टॉपर्स बना रही हूँ। तो वाइट कलर की फॉन्डेंट को मैंने लिया है और बिल्कुल भी मेरे पास टाइम नहीं था, टाइम हो चुका था बिल्कुल केक देने का और उसके बाद मैं ये फॉन्डेंट टॉपर्स बना रही थी। तो एकदम जल्दबाजी में मैंने ये टॉपर्स बनाए हैं और कुछ कलरफुल फॉन्डेंट मेरे पास पहले से ही रखी हुई थी तो मैं उसका यूज़ करूँगी क्योंकि कलर भी मिक्स करने का बिल्कुल मेरे पास टाइम नहीं था। तो बस मैं वाइट फॉन्डेंट को लाई, उसको इस तरीके से मैंने कट कर लिया और यहाँ पे मैं अभी बुक बना रही हूँ। तो पहले मैंने फॉन्डेंट को लंबा रोल किया, उसको मैंने इस तरीके से एक बार फोल्ड किया और फिर उसको बीच से फोल्ड किया। तो इस तरीके से ये बुक हमारी बनके तैयार हो गई है और बस इसी तरीके से मैं एक और बना लूँगी। और वीडियो में दिखाए गए तरीके से ही आप इजीली बुक्स को बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा फॉन्डेंट इसमें नहीं लगता है। और अगर आपको लग रहा है कि फॉन्डेंट बहुत ज़्यादा लगेगा, थोड़ी सी बड़ी साइज़ में आपको बुक बनानी है तो आप इसके बीच में बिस्किट का भी यूज़ कर सकते हैं। बट मुझे छोटी छोटी ही बुक्स बनानी थी और मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं था कि मैं बिस्किट लाऊं, उसको कट करूं, बीच में फिल करूं, तो इसलिए मैंने डायरेक्ट फॉन्डेंट से ही पूरा बना लिया है। और ये मेरे पास ग्रीन और ब्लू कलर की फॉन्डेंट पहले से ही बनी हुई रखी थी, उसको मैंने इस तरीके से कट किया बुक का कवर बनाने के लिए और उसको जो हमने बुक बनाई थी उसके ऊपर मैंने लगा दिया है। तो ये हमारी एक बुक बन के तैयार हो गई है। इसी तरीके से मैं एक और बुक बना लूँगी। तो ब्लू कलर की फॉन्डेंट को मैंने रोल किया और उससे मैं एक और बुक का कवर बना के तैयार कर लूँगी। और कस्टमर को केक वाइट कलर पे ही चाहिए था, तो इसलिए मैंने जो केक का फाइनल आइसिंग है वाइट कलर की क्रीम से ही की है। और अभी यहाँ पे मैंने एक और बुक बनाई है और इस बुक्स पे मुझे मैथ्स और साइंस लिखना है। आ, क्योंकि वो ये केक अपने ट्यूशन टीचर के लिए बनवा रहे थे तो इस इसलिए उनने मुझे जैसा बोला था मैं बस उसी के अकॉर्डिंग केक को बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो बुक्स बना करके तैयार कर ली हैं और अभी फिर से मैंने यहाँ पे वाइट फॉन्डेंट लिया है, उसको अच्छे से रोल किया है। इससे मैं scale बनाऊंगी। तो फॉन्डेंट को रोल करने के बाद उसको मैंने साइड से कट कर लिया है सो that वो एकदम स्मूथ हो जाए। और इसके बाद यहाँ पे मैं पेंसिल और पेन बनाऊंगी। तो मैंने ग्रीन कलर की फॉन्डेंट मेरे पास बची थी तो उसी का मैं यूज़ कर रही हूँ इसको बनाने के लिए। तो एक ग्रीन और एक ब्लैक कलर की मैं पेंसिल बना के तैयार कर रही हूँ। तो तो फॉन्डेंट को बस मैंने अच्छे से रोल कर लिया है और इसके बाद यहाँ पे इसकी नोक बनाने के लिए आ, मैं पहले वाइट कलर की फॉन्डेंट लगाई है मैंने और फिर ब्लैक कलर की फॉन्डेंट से उसकी टिप बना दी है। तो बहुत ही इजी है ये टॉपर्स बनाना, बट थोड़ा सा इसमें टाइम ज़रूर लगता है क्योंकि हमें एक एक चीज़ में उसमें डिटेलिंग करनी होती है। बस आप वीडियो में जैसे मैं दिखा रही हूँ उसी तरीके से आप बना सकते हैं ईजीली। और अगर आपके पास भी कोई Teacher's Day का ऑर्डर है तो उसमें आप इस तरीके से केक का डेकोरेशन कर सकते हैं।
तो इसी मैंने दो pencils बना ली हैं, बुक बना ली है, scale बना लिया है और मैं एक बुक अभी इसमें और बनाऊंगी क्योंकि जो कस्टमर ने फ़ोटो सेलेक्ट किया था उसमें तीन बुक्स बनी हुई थी। और अभी मैं यहाँ पे blackboard बना रही हूँ, तो उसके लिए मैंने ब्लैक कलर की फॉन्डेंट को पहले बेल लिया है और उससे मैंने एक स्क्वायर का पीस जो है वो कट कर लिया है और इसी तरीके से मैं वाइट फॉन्डेंट भी तैयार कर लूँगी जिसको हम इसके सेंटर पे लगाने वाले हैं। तो ये देखिए अभी मैंने वाइट फॉन्डेंट लिया है और इसका भी मैं एक स्क्वायर पीस कट कर लूँगी। और यहाँ और बीच बीच में मैं जो कॉर्नफ्लोर है वो लेती जा रही हूँ सो that जो फॉन्डेंट है वो बिल्कुल भी स्टिक ना हो और इजीली हम उसको रोल कर पाएँ और जो उससे डिज़ायर्ड शेप है वो हम बना पाएँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का यूज़ किया है। तो देखिए हमने जो ब्लैक हमने blackboard बनाया था उसके ऊपर मैंने वाइट फॉन्डेंट को भी कट करके लगा दिया है। हमारा blackboard बन के तैयार है। इसके ऊपर हम हैप्पी Teacher's Day का मैसेज लिखेंगे। और यहाँ पे एक बुक मैंने और बना ली है क्योंकि मेरे पास रेड फॉन्डेंट रखा हुआ था, तो तीनों बुक हमारी डिफरेंट शेड में बन के तैयार हैं। और जो फ़ोटो मुझे कस्टमर ने सेंड की थी उसमें ग्रे कलर का कुछ मे बी वो इरेज़र था या डस्टर वो बना हुआ था और मेरे पास कलर मिक्स करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं था, तो मैंने वाइट और ब्लैक कलर की फॉन्डेंट को मिक्स करके ग्रे शेड तैयार किया और उससे मैंने वो इरेज़र जो था वो बना लिया है। और अभी यहाँ पे देखिए scale पे जो है मैं डिटेलिंग कर रही हूँ, तो ये जो मार्कर है ये बिल्कुल भी स्केच पेन नहीं है, मैं यहाँ पे इडेबल फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप मेरे हाथ में देख सकते हैं जो ब्लैक फूड कलर है उसकी आ, मेरे हाथ में डब्बी है और उसी का मैं यूज़ कर रही हूँ इसको बनाने के लिए। तो इसको मैंने कैसे घर पे बनाया, तो जो स्केच कलर्स आते हैं उसकी जो अंदर की इंक रहती है उसको मैंने खोल करके पहले अच्छे से गर्म पानी में तीन से चार बार क्लीन करके उसका पूरा जो कलर है वो निकाल दिया था, उसको बिल्कुल अच्छे से सुखा लिया था। और और जो ये स्केच पेन की टिप है उसको भी मैंने अच्छे से क्लीन करके पूरा कलर मैंने निकाल लिया, वो एकदम वाइट हो गई। और उसके बाद यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर लिया है, जो ब्लैक फूड कलर होता है उसका यूज़ कर रही हूँ मैं, और ये जेल फॉर्म में है और उसमें मैं इसको डिप करके यहाँ पे जो है इस पर डिटेलिंग कर रही हूँ। वैसे आपको इडेबल जो पेन्स आती हैं वो मार्केट में भी मिल जाती हैं, बट मेरे पास उस टाइम पे अवेलेबल नहीं थी, तो मैं इसी तरीके से कई बार इसका यूज़ कर लेती हूँ। और इसको हम डिफरेंट शेड्स में घर पे बना सकते हैं और बिल्कुल सस्ता पड़ता है। और अब scale में डिटेलिंग करने के बाद जो blackboard बनाया था उस पर मैंने हैप्पी Teacher's Day का मैसेज लिख लिया है। और जो भी कलर्स आप यूज़ करेंगे केक में वो सारे फूड कलर्स ही होने चाहिए हैं। और जब मैं स्केच पेन से जो मार्किंग कर रही हूँ यहाँ पे मैंने जेल फूड कलर का यूज़ किया है, क्योंकि लिक्विड फूड कलर से तो ये बनाना पॉसिबल नहीं होगा, वो पूरा मे बी फैल जाएगा, तो इसलिए इसमें आप जेल कलर का ही यूज़ करें। और अभी मैंने छोटे वाले स्टार नोज़ल में वाइट कलर की क्रीम को फिल करके आगे पीछे करते हुए केक पर पहले बॉर्डर बना ली है। और इसके बाद मैंने जितने भी टॉपर्स बनाए हुए थे एक एक करके मैं सबको केक पर प्लेस कर दूंगी। तो मैंने यहाँ पे blackboard रख दिया, जो scale बनाई थी उसको रख दिया है, और जो दो, मैंने दो बुक्स बनाई थी मैथ्स और साइंस मैंने उस पर लिख दिया था, उसको भी मैंने प्लेस कर दिया। और एक बुक मैं नीचे केक बोर्ड पर रखूँगी और जो दो pencils मैंने बनाई थी उसको भी मैंने केक पर रख दिया है।
और इसके बाद जो मैंने एक इरेजर बनाया था छोटा सा, उसको भी मैंने रख दिया और जो एक बुक बची हुई थी उसको मैंने केक बोर्ड पे रख दिया है। तो इसी के साथ हमारा जो केक है वो बनके तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।